Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिबरेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि आपका पेट आपको परेशान करता है, उसका नो कोई क्लियर रीजन होता है, आपको समझ में भी नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। अगर ऐसा जो है स्टमक में ट्रबल हो रही है जिसका कोई क्लियर कॉज नहीं है, तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं और ये समस्या है क्या वास्तव में? ये बात सही है कि कभी-कभी आपने ऐसा मार्क किया होगा, आपने खुद ऑब्जर्व किया होगा कि आपको लगता है कि मेरा पेट कुछ ठीक नहीं है, ना ये पेट में जलन है, ना ये आपके खाने से डायरेक्टली रिलेटेड लगती है, लेकिन ऐसा लगता है कुछ खाने में गड़बड़ है जिसके चलते पेट में दिक्कत हो रही है। ये जो डिस्कंफर्ट है, कभी-कभी ऐसा लगता है कि खाते-खाते ही होने लगता है, कभी आपको लगता है कि पेट में जो डिस्कंफर्ट है वो खाने के आध घंटे बाद हो जाता है, आपको लगता है कि स्टमक में कुछ गड़बड़ है, लेकिन आपको समझ में नहीं आता कि ये है क्या, वास्तव में ये जलन नहीं है। नाउ खाने के बाद कभी आपको लगता है कि आपका पेट फूल रहा है, आपको लगता है कि पेट बहुत तन गया है, आपको कभी ऐसा लगता है कि कहीं हल्का सा बर्निंग तो नहीं है, कभी आपको लगता है हल्का सा अंदर से जी मिचला रहा है, कभी ऐसा लगता है कि उल्टी तो नहीं कहीं हो जाएगी, या कभी कभार हो भी जाती है। लेकिन इस तरह की जो प्रॉब्लम है इसे आप कॉमनली कहते हैं कि मेरी जो पेट है मेरा वो अपसेट हो गया है, या आप इसे समझते हैं कि इंडाइजेशन है। लेकिन जब डॉक्टर को दिखाते हैं तो डॉक्टर कहते हैं कि आपको डिस्पेप्सिया हो गया है, जो जिसे आप अपसेट टमी कहते हैं, जिसे आप इंडाइजेशन समझते हैं, उसे मैं डिस्पेप्सिया कहता हूं। यह वास्तव में इस तरह की प्रॉब्लम है। नाउ जब भी कॉमन टेस्ट जो आपके कंडक्ट किए जाते हैं वो हमेशा नॉर्मल आते हैं और उसमें कोई रीजन सामने नहीं आता, फिर भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम होती है, इसे डिस्पेप्सिया कहते हैं, इसे एक्चुअली फंक्शनल डिस्पेप्सिया कहते हैं, इस तरह की इंडाइजेशन को। नाउ अगर ये फंक्शनल डिस्पेप्सिया है जिसमें सभी के सभी जो इन्वेस्टिगेशंस नॉर्मल हैं, इन कोई इसका क्लियर मेडिकल सोल्यूशन नहीं है, तो वास्तव में क्या ऐसा करने की जरूरत है जिससे आपको हेल्प मिलेगी? सिर्फ चार ही चीजें हैं जो समझने की जरूरत है। Number one is the diet, जिससे हेल्प मिलेगी। आपके कुछ एक्सरसाइज हैबिट्स हैं जिनसे आपको मदद मिलेगी, एडिक्वेट स्लीप है जिससे आपको मदद मिलेगी, स्ट्रेस का रिडक्शन है जिससे आपको मदद मिलेगी। Now eat right, eat right in the sense कि आपको उन सब चीजों को अलग करने की जरूरत है जो आप समझते हैं कि ये आपके प्रॉब्लम को ट्रिगर कर रही हैं। अगर हम कॉमन कल्प्रिट्स को ध्यान से देखें तो coffee is the one. Coffee पिएंगे तो पेट में दिक्कत आएगी।
चॉकलेट खाएंगे पेट में दिक्कत आएगी। अगर आप बहुत ज्यादा मात्रा की अल्कोहल लेते हैं दिक्कत आएगी। अगर आपको लगता है कि आप स्पाइसी फूड ले रहे हैं, एसिडिक फूड ले रहे हैं, फैटी फूड ज्यादा ले रहे हैं, इससे इस तरह की दिक्कत आएगी। जिन लोगों को लैक्टोज इंटॉलरेंस है वो मिल्क कंज्यूम कर रहे हैं तो इस तरह की दिक्कत आएगी। तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो ट्रिगर फूड के कैटेगरी में आती हैं, इनको ध्यान से देखिए। अगर ये प्रॉब्लम कर रही हैं तो इनको बाहर करिए। नंबर दो, आपको जो मील्स हैं उनको स्मॉल अमाउंट करने की जरूरत है, इनफ्रीक्वेंट लेने की जरूरत है, ताकि आपका जो स्टमक है वो अननेसेसरी डिस्टेंड ना हो और प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। और आपको जो भी खाना खाना है उसको धीरे-धीरे चबा चबा के खाने की जरूरत है, सो that उसका एसिमिलेशन एंड डाइजेशन प्रॉपर हो। नाउ आपको वो सब एक्टिविटीज भी अलग करने की जरूरत है जिसके चलते आपके पेट के अंदर अननेसेसरी एयर जाती है। जैसे आप कोई भी कोल्ड ड्रिंक या कोई भी चीज पीते हैं वो स्ट्रा से यूज करते हैं तो उससे आपको अननेसेसरी एयर जाएगी। अगर आप बहुत तेज रफ्तार से खाना खाते हैं तो आप एयर को स्वेलो करेंगे। आप जितने भी कार्बोनेटेड बेवरेजेस लेते हैं उन्हें बहुत ज्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड आपके पेट के अंदर जाती है। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो वही काम करती है कि आपके पेट के अंदर भी बहुत सारी एयर जाती है। एयर पेट में जाएगी, एयर स्टमक में ट्रैप होगी, एब्डोमेन डिस्टेंड होगा, आपको अनकंफर्टेबल फीलिंग देगा, इन प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अगर आप खाना खाने के बिल्कुल तुरंत ही बाद लेट जाते हैं, सो जाते हैं, पेट आपका भारी होगा, अनकंफर्टेबल होगा। एक्चुअली खाना खाने के बाद और सोने के पहले आपको इस बीच में दो घंटे का टाइम इंटरवल देने की जरूरत है। नाउ आपको अपना जो वेट है उस पर ध्यान देने की जरूरत है। आप ओबेसिटी में हैं तो आपको डिस्पेप्सिया, हैवीनेस, इंडाइजेशन ज्यादा परेशान करेगा, तो वेट को कंट्रोल करके रखिए, इससे फर्क पड़ेगा। Now the second one is the stress. ये बिल्कुल बात सही है कि जो स्ट्रेस है आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको नेगेटिवली अफेक्ट करता है। गट की जो मोटिलिटी है या इंटेस्टाइन की स्पीड है उसको सप्रेस करके चलता है। तो स्ट्रेस को रिड्यूस करने की जो टेक्निक्स हैं उनको एम्प्लॉय करिए। जैसे जो एक्सरसाइज है इसे प्रूवन है कि आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है और आपके स्ट्रेस को कम करने के लिए इंपॉर्टेंट है, ये बिल्कुल बात सही है। तो exercise in any form will help you out. लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जैसे कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी है, योगा है, मेडिटेशन है, वो आपको हेल्प करेगा। नाउ आपको अपना फटीग का जो लेवल है वो नीचे करने की जरूरत है। फटीग कैसे कम करेंगे? आपको रेस्ट बढ़ाने की जरूरत है। The amount of rest your body needs उसको ऊपर ले जाने की जरूरत है। आपको सोने और जागने का जो टाइम है वो ऑलमोस्ट फिक्स करने की जरूरत है। एंड आपको जो कैफीन है वो आफ्टरनून के बाद बंद करने की जरूरत है ताकि आपकी रात की नींद एकदम बिल्कुल सेटल रहे। इसके अलावा आपको एक्सरसाइज रोज करना चाहिए। जो एरोबिक एक्सरसाइज अगर आप रोज करते हैं फॉर 20 टू 40 मिनट्स, ये आपका जो आई मीन डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको अप टू द मार्क रहती है। डिस्पेप्सिया, इंडाइजेशन, इरेक्टेशन, bloating, इन सब में हेल्प करने की ताकत रखती है। जो एक्सरसाइज है slow walk after eating is fine, but आपको ज्यादा एक्सरसाइज फुल स्टमक पर नहीं करना चाहिए। तो बहुत बार पेट की ऐसी प्रॉब्लम होती है जिनमें सभी इन्वेस्टिगेशन नॉर्मल होते हैं। आप जानते हैं कि आपकी टमी अपसेट है, आप समझते हैं खाने पीने से जुड़ी हुई प्रॉब्लम है, एंड ये जो इस तरह की जो प्रॉब्लम है जिसे आप इंडाइजेशन समझते हैं, अपसेट टमी समझते हैं, डॉक्टर्स उसे डिस्पेप्सिया या फंक्शनल डिस्पेप्सिया के नाम से जानते हैं। जो फंक्शनल डिस्पेप्सिया है उसमें इन्वेस्टिगेशन आपके सभी नॉर्मल आएंगे। ऐसी कोई मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं है जो इससे छुटकारा दिला पाए। ये डाइट है, एक्सरसाइज है, आपका आई मीन रेस्ट टाइम है, स्ट्रेस रिडक्शन है, यही सब एंगल्स हैं जो इस तरह की प्रॉब्लम से आपको छुटकारा दिलाएंगे। ये आपकी लाइफ में इनकॉर्पोरेट करने की जरूरत है ताकि आपका डाइजेशन बेटर काम करे। अगर इस एंगल को समझने में ये वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.